आज मैं फिर आप लोगों से बात करने आई हूँ और आज मैं आपको बताना चाहते हूँ कुछ जो मिले साथ हुआ है डे बिफोर यस्टेड़े 21st of November was a nightmare for me So I want to share this experience ये वीडियो बनाने का मतलब सिर्फ इतना है कि मैं चाहती हूँ कि जो चीज मुझे नहीं पता थी हो सकता है मैं बेवकुफ हूँ हो सकता है कि कुछ लोग कहेंगे कि आपको इतनी सी चीज पता नहीं थी आपने कैसे किया लेकिन हो सकता है कुछ लोग अभी भी हैं जिनको नहीं पता हो मेरी तरह और उनसे ये भूल ना हो जाए गल्दी ना हो जाए इसलिए मैं ये वीडियो बना रही हूँ आपने ग्रोसरी से लेके उबर पे अव्री तरह पास कभी नहीं होता अगर मेरे पास कैश होगा तो या तो 100 रुपीज या 200 रुपीज इतना ही रखती हूँ उससे साधा मेरे पास कैश नहीं होता कभी 21st of November को क्या हुआ मेरा Paytium मैंने यूज करने कोशिश करी ग्रोसरी शॉप पे सुबह तो वो नहीं चला थ्री टाइम्स थ्री टाइम्स वो नहीं चला और उसमें मेसेज आया something went wrong और something ऐसे so I was shocked कि यार क्यों नहीं चल रहा network भी है तो मैंने Google Pay यूज किया और Google Pay से मैंने continue किया उसी दिन जब मेरा सुबह नहीं चला मेरे पास दोपहर को मेसेज आता है कि your KYC is not completed and this is the number एक number आया उसमें you can contact this person for your KYC so क्योंकि मैं Uber में भी बहुत ट्रैवल करती हूं तो यह KYC का जो चक्कर होता है यह Uber drivers को भी बहुत परिशान करता है चीक है तो मैं KYC लगाता सुनती रहती हूं कि मैणम मेरा KYC नहीं हुआ है इसलिए मेरा Pay टियम नहीं चल रहा तो मैं frequently यहीं सुनती हूं से कि KYC के वेसे उनका Pay टियम रूप गया है तो मुझे ऐसा लगा कि शायद मेरा KYC है कुछ होआ होगा नहीं चल रहा है और वो message मैंने connect किया कि मेरा जो Pay टियम नहीं चला तो वो इसी का message आया होगा मुझे बिल्कुल भी कोई और अंताजा नहीं था फिर भी मैंने उस पर call नहीं किया उस number पर और मैं अपना normal day कर रही थी शाम को मेरे पास एक call आता है और उस call में वो बोलता है कि मैडम आपका KYC नहीं हो रखा है तो मैंने का भाईया मेरा KYC हो रखा होगा तब ही तो मैं दो साल से use कर रहे थी ना अपना Pay टियम अचानक से तो he convinced me कि आपका KYC जो हुआ था वो 60% हुआ था 40% और बाकी है तो मैंने कहा कि अच्छे तो मुझे क्या करना पड़ेगा तो उसने मुझे कहा कि आपको मुझे कुछ नहीं बताना है मैं आपको बताता हूँ और आप अपने आप अपना KYC कर सकते हो तो I was fine with it because जहां तक मुझे पता है था कि fraud में आपका CVV नंबर आपको किसी को नहीं बताना चाहिए और आपको अपना OTP जो आता है जब हम कोई transition करते हैं वो OTP किसी को नहीं बताना चाहिए तो यह details है जो आपको share नहीं करने चाहिए और अगर कोई आपको link भेजता है support, quick support करके और फिर मैंने का ठीक है होगा शायद कुछ ऐसा और मैं disturbed भी थी बहुत उस दिन मेरा दिमाग सच में मेरा किसी भी चीज़ मेरा दिमाग नहीं चला उसने कहा quick support app download करो और वो app download करते ही उसने कहा कि allow करो उसमें मैंने allow किया और उसके बाद मेरे mobile का सारा details जो भी मे हो रहा है मेरे mobile में ठीक है उसने कहा आपकी pay tm जो limit है वो मैं increase करना चाहता हूं इंक्रीज करवाने के लिए आपको अपनी card की detail दीजिया आप मुझे मां बताइए आप खुद detail डालिए और आपकी limit increase होगी तो मैंने कहा भी उसे कि मुझे limit नहीं चाहिए मुझे भीया क्य लेकि मुझे क्या पता था कि मैं जो details डाल रही हूं वो सब वो देख पा रहा है वहाँ पे फिर मैंने अपनी details डाली पहली transaction हुई 1 rupee की तो भी मुझे शक नहीं हुआ because authentication के लिए Google पे और ये सब 1 rupee की transaction करते हैं और जो कि आपको तुरंत वापिस आता है आपके account में लेकि तो उसने बोला कि मैंडम आपकी limit बढ़ रही है ये पैसे आपके दुबारा account में reflect करेंगे तो मैं अब में पस क्योंकि मुझे पता नहीं कि उस app से हो रहा है मैं सिर्फ continue से बात कर रही हूं और मेरा फिर तीसरी transaction होई 9,999 rupee की तब मेरा दिमाग सनग गया था और तब तक म कोई बड़ी transaction कर रहा था और वो आपको call करते हैं confirm करने के लिए तो जैसे उनका call आया मैंने उनको बोला कि ये transaction मैं नहीं कर रही हूं please stop this payment ठीक है और मेरे account में और कुछ कोई payment नहीं होने चाहिए because मैं नहीं कर रही हूं उसने मैंने मेरे बोलने के बावजूद अगले ती अपनी महनत की कमाई जो मैं दिन रात लगा कर कमाती हूं वो मेरे सामने मेरे सामने मेरे सामने मेरे पैसों की कटने की messages आ रहे थे और मैं कुछ नहीं कर पा रही थी मैं जब I was just shouting और मैं घर में अकेली थी and I am very thankful to my neighbor who was with me because मेरे लिए वो बहुत बड़ा सद्मा था बहुत ब मरते बची हूं उस चीज से जो पैसे गए गए शायद मैं भी चली जाती उस दिन फिर एन मौके पर मेरे husband आ गए तब तक मेरे husband आ चुके थे उस बंदे ने मेरा दूसरा debit card भी उसकी entry करवा करके उसमें से पैसे कटने शुरू ही हो गए थे कि मेरे husband आ गए और उन्होंने तुरंत वो एप डिलीट किया वो एप डिलीट किया तब मेरे पैसे कटने बंद हुए लेकि मेरा जो पहला account था वो पूरा खाली हो चुका था all money gone ठीक है एंड इस्टिल वो फोन पे था कि मैं आपकी पैसे जा रहे हैं आपकी पैसे वापिस कर देंगा अभी करता हूं मैं आपको card to card वापिस करता हूं मैं एंड मुझे उम्मीद थी कि हाँ शायद वापिस कर देगा शायद मैं जादा सोच नहीं शायद शायद मैंने cyber police वारों ने तो जो सुनाया मुझे सुनाया ठीक है can you believe कि मुझे अगले दिन उस बंदे का दुबारा फोन आता है उस fraud का ठीक है मैंने वो फोन नहीं उठाया that time I was in bank ठीक है I was doing all the formalities to freeze my account and everything so मेरे husband ने फोन उठाया वो और he was casually talking कि आपके पैसे ना आ जाएंगे आज शाम तक आपकी wife कैसी है कल वो बहुत परिशान हो गई थी ठीक है या तो वो यह देख रहा था कि कर मैं फोन उठा लेती तो वो कोशिश करता मेरे दूसरे account से पैसे लेने की या तो पता नहीं किस नहीं आई कि why to block why can't we trace that number it's a scam ठीक है मेरा दो कोशन है कि पेटियम की security कहा है ठीक है जब पेटियम हम इतना उस पे dependent हो गए हैं लेकिन पेटियम की security कहा है पहली बात मेरा पेटियम ना चलना यह इंडिकेट करता है कि इसका मतलब मेरा पेटियम शाद पहले ही हैक हो चुका तब मुझे मैसेज आता तो शायद मेरे केंदर क्लेक करता कि मेरा पेटियम ना चलना और उसके बाद मेसेज आया मैंने दोनों चीजें को connect किया इसका मतलब पहले से ही सब कुछ हो चुका था दूसरा जब मैंने hdfc वालों को बोला कि आप मैं यह पैमिंट नहीं कर रही ह को तो भी वो रुका नहीं, तो भी होता गया, क्यों? क्या हमारे पास कोई टेकनालोजी निया है? क्या है, कुछ तो लूप होल है ना? तीसरा ये जब मैंने उस साइवर पुलिस को बोला कि आप मेरे पस वो फोन आ रहा है तो उन्होंने कहा हम वो ट्रेस नहीं को सकते सर वाई वाई शुड़ा ब्लॉग तैट नंबर तो उन्होंने बोला मैडम आपना क्राइम पेट्रोल बहुत देखते हो आपको लगता है कि नंबर से ट्रेस किया जा सकता है कि आप मेरे पास आना मैं आपके आदे घंटे की क्लास लोगा और आपको बताऊंगा मेरा कोईशन आप लोगों से है और सब से है मेरे साथ जो होना था हो गया इस वीडियो का एक मतलब है कि आप सब अवेर रहें ये जो हो रहा है दूसरा मेरा कोईशन ये है गौर्णमेंट से कि हमने हर चीज को डिजिटल करने की कोशिश करिये कि आप इससे यूज करें ये यूज करें पर सेक्यूरिटी कहा है और जब किसी साथ ऐसा होता है तो पुलीस कैसे ये क्या आंसर था कि आप क्राइम पेटर बहुत देखते हो ये एक common knowledge है I think सबकी कि हाँ mobile number से किसी को trace किया जा सकता है जब mobile से इतनी सारी चीज़े हो रही है तो trace कि नहीं हो सकता ये जवाब था उसका विकर शायद उसके लिए मेरे पैसे उतने माइन रखते क्योंकि मैं शायद politician नहीं हूँ शायद मैं एक आम आदमी हूँ ठीक है तीसरा यह कर सकती हूँ कि मैं at least जितने लोगों से मिल रही हूँ जितने लोगों को जानती हूँ और जितने में मेरे आसपास हैं मैं सब को बता रही हूँ यह बात कि ऐसा हुआ ऐसा हुआ सारी डिटेल दे रही हूँ so that मेरी तरह किसी और के साथ ऐसा ना हो please be aware ठीक है अगर आप पे टीम यूज करते हैं मैं तो बोलूंगे यूज करने की जरूरत ही नहीं है ठीक है back to normal cash यूज करें ठीक है अपने UPI pin अपने mobile में ऐसे safe किसी ऐसे app को HDFC या किसी भी bank के app को रखने की जरूरत नहीं है because it is not safe जब आपके सब कुछ ऐसा हो जाएगा तो यह वही bank है जो करेगा ठीक है और हमें इसके बाद अगले दिन ही कल के निउस पेपर में आया पेटियम का यह क्योंकि मेरे से पहले भी लोग बैठे हुए थे जब मैं साइबर पूलिस के पास गई मेरे से बाद भी लोग थे और कितना जादा हो रहा है मतलब इतने सारे cases मैंने सुन लिए अपने आसपास ही उसके बाद अगले दिन ही कि अच्छा इनके मेरे क्लाइंट में ही तीन लोग के पास ऐसे messages, same messages आये हुए हैं और उसमें से दो लोग वो भी कह रहे थे कि हम यह करने ही वाले थे कि बात कर लेते हैं यार कि वाईसी करवा लेते हैं अच्छा हुआ आपने बता दिया, तब मुझे लगा कि थैंक गॉड कि मैंने बात कर ली इस बारे में, थैंक गॉड कि मेरे थ्रू उनको पता चल गया कि क्या क्या हुआ और वो बच गए, इसलिए अगर आप किसी को जानते जो पेटियम यूज करते हैं, so please be aware and आप जितने लोग को बता सकें, ब जाएं, because it is not easy to handle this, चाहे वो 5,000 रुपीज हों, चाहे वो 5,000 रुपीज हों, किसी की hard-earned money उसके सामने चली जाए, इस तरह से, ये जहलना बहुत मुश्किल होता है, Thank you.